युगा किसानों को मिर्च की खेती करना चीह कि नहीं जो है कैसी क्रॉप है किसान को प्राफिट देखे जाएगा अच्छा लेबर को आप कैसे मेंटेन करते हैं अपना जो यह मिर्च है कितने महने का क्रॉप है फ्लावरिंग लाने के लिए कुछ इस पेसल है एक एकड में कि आपका नाम और पता दीजे जी नेरा नाम नाम सुहा कृषिव फार्म सुहा क्रिशिव फार्म पासिंग जोरी सहसपूर लोहारा कबिर धाम जी लेका निपक जी आप कब से खेती कर रहे हैं करीब आट-दस साल हो गया है तो आपने अपना खेती कि त्टेकड में चल रहा ह और 2 इकड़ में shift, अब हम लोगए है मिर्ची के जगह हमें इतने मिर्ची कि त्टेकड में आप कर रहे हैं शे कड़ गया है यह योगी है योगी है इसका साइज लगभग कितना रहता है जी है मार्केट में कैसे है अच्छा है इसका थी हुआ है 15 जून के आस पास तो 15 जुन काइब तो हारवेस्टिंगीते दिन में हो जाता है eher 40 ही दिन में सुरुवाती में हो जाता है अच्छा तो सबसे ।प्स आने छाएंगे तो यह एक एकषमने , आपने किसे खैट की त्यारी करी Jurassic ऐसे च्पेत की तयारी कैंसे करी इसकी पहले क्याMusic करवा देते हैं और जुटाई करने के बाद नागी दिखा करके हैं फ्लाव कर छोड़ने के बाद प्रकर उसमें बेॉसमें बेड़ थैयार के बेड़में फिर क्या क्या डालते या और वेक पहले बेसल के लिए असटाइस लाइए वागरह, सिंगल सुपरफासपेट, इसका यूस करते हैं वैसे, इसको बाद में करते हैं अलब आप ऐसे असपी डालके और गोबर खार जित्ता भी मिल जा है, फिर गोबर खार डालने के बाद आप ड्रीप पाइप से करते हैं ना सी चाही? मिर्च के पौधे में बेट से बेट के दूरी कितनी होनी चाहिए यह लोग जैसे अपने पने हिसाब से लगाते हैं हम लोग को अच्छा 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 आपका जून पीपी है तो यह अगर अच्छा खासा रहा तो मार्श तक ही चला जाएगा यह पूरा सीजर नहीं खीच लेता है लग भाग तो जैसे यह तो अपने खेट के त्याजी कर ली उसके बाद टीपी किया जी की कि करने से ले कर के पूरा जब तो चलता है तो खात का सेडूल क्या रहता है हाँ इसमें खात का सेडूल जैसे शुरुवात में ही अपन डेंचिंग करते हैं ठीक है होने के बाद में और जैसे जैसे समय और फसल बढ़ते जाता है उसके हिसाफ से फिर इसमें फिर अलग अलग मेंगनिसियम कैलिसियम और जिरो बावान जो तीस सल्फर अच्छा इसका से सलसऊर के साफ से मतलब उस समय क्या मांग रहा है वाद में फिरमेंट क्या है हां हां अच्छा तो सभी जो जो वाच वाट वासे साफ फ्लड़ thatís लों लाने के लिए कुछ जील क्यों करते हैं या इस प्रेकों क्यों करते हैं बस जींक और बोरान केलिसियम मेंगनिसियम इसका बस मेंटेन रखना है ठीक तो जैसे कि सेकंडरी यह है खाद है समझो उस पर विशेश ध्याद रखना है ठीक ठीक इसमें आपने जो बंधाई किया वह एच सिस्टम से किया है और नीचे इसमें आपने यह नौ नास का तार लगाया है और इसको इस तरीके से बांद है ताकि गिरे मत जी हावा वागरा से ही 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 इसके एक ही बंधाई के जरुट पड़े कि उपर और बंधाई है इसमें अच्छा एक नीचे में फस्त रो है उसके बास सेकेंड उप जाते हैं यह करीब करीब साड़े चार फिट अभी मतला और बढ़े गाई हाँ यह थोड़ा सा ग्रोथ लेगा ठीक अभी क्या तीपी से अभी तीन महने कभी नहीं हुआ है ठाई महने कई है यह तो जैसे अभी एक एकड़ में कितना निकल जा रहा है माल अभी लगबग ल जोटन के आज पर चला जा रहा हैं और एक एकड़ के है और क्या और चल रहे है अब तन है किया अगर है सहीं से यह करें जैसे हरा महीं ज्यादा इसका अब सुखा का तो उतना नहीं की हैं कैलकुलेशन की हैं अच्छा फिर भी 18-20 तन के एक एकड़ देता है और एक एवरेज रेट मार्केट अब डाउन सब मिला के एवरेज रेट निकाले तो कितना तरह निकल जाता है अब 20 रुपए के आसपास बैठना चाहिए अच्छा इसका मतलब 4-5 लाग के लगवरेज निकल जाता है खर्चा कितना जाद हो गए करके पीछे वो अगर शुरुआत से ही और आखरी तक हिसाब लगाए तो लगवर 2 लाक रुपए का खर्चा है तो मोटा मोटी 2-3 लाक करते हैं क्या बाकी बाड़ी जैसे फाम 20 एकड़का है तो खाली समय में अपन मिर्ची का ही दूश कराते हैं लेवरों को और यह कंटीनिव रखते हैं तोड़ाई जैसे 15 लेबर तोड़ना है तो उसको रोज ही डेली का तोड़वाते हैं अच्छा बाकी और 15-20 लेबर है उससे अन्यकाम मेंटिनेंस का कराते हैं दूसरी जगह और या दूसरे फसलों के लिए समय निकालते हैं इसकी तोड़ाई एक निस्चित इसमें तो फिर क्या है यह चलते चलते एक राउंड हो जाता है सेकेंड आते आते इस टाइप का इसको मेंटिन करके रखे हैं अभी क्योंकि इसमें मिर्च तोड़ने के लिए मजदूर को अच्छे से प्रबंधन करना पड़ेगा तभी सही समय में सही माल निकल पाएगा जी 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 अब उसमें अपने क्या केजी की हिसाब से तोड़ाई करवाते हैं अच्छा ठेका सिस्टम में तो लेवर को भी अच्छे हाँ बेनी फीट हो जाता है और अपना भी समय और समय रहते काम अधिक हो जाता है ठीक ठीक तो जैसे इसमें बीमारियां क्या-क्या लगती मिर्ची में मिर्च का मिन जो है वो थ्रिप्स है वाइट फ्लाई और अभी तो ब्लेक थ्रिप्स का भी प्रकोब बढ़ जाएगा अच्छा तो इसके लिए आप इस्प्रे का सेडूल अपनाते होंगे जी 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 आप इतने साल से अनुबह करेंगे तो आपको पता होगा कौन सी दवाईयों को क्यों करना है जी मौसम थोड़ा सा देखके मौसम की हिसाब से परिस्तिति का नुशार कि वाइट फ्लाई अच्छा इसमें चुर्मूरा रोड कुछ होता है कि बारिस के समय होता है इसके लिए अगर टाइम पर आपन सेडूल को प्योग करना है कीट पतंग भी लगते हैं किया आता है ना इसमें तो इन सब का इस्प्रे करने से रहता है जैसे आपन सबसे बड़ा समस्य तो खर-प इसके लिए आप क्या यूज करते हैं बस रेगुलर जैसे बारिस हुआ उसके बाद पैरा कॉर्ट वगरा इसमें कंट्रोल हो जाता है होने के लिए तकलीफ बढ़ रहा है धीरे धीरे उसको फेर फड़ा सा हाथ से निकल वा देते हैं गाजर घास को ठीक है चलिए बढ़ि एक एक कर्ण में खर्चे कितना जाता है इसके जन करी दे Lena किसानों करना ची किनियें रच है किसान को प्राफिट देखे जाएगा अच्छा नहीं देगा मीर्च यू है को फश्थ श घरे गयर तरपा लोब के जाएग्व जट जी धन्यवार्व